दिल्ली में प्रदूषण एक बड़ी चिंता के विषय के तौर पर उभर करके आया है और लगातार उस पर नियंत्रण के लिए CAQM यानी कमीशन for air quality management उसके लिए गाइडलाइन जारी कर रहा है। लेकिन कई लोगों को ये पता नहीं है कि आखिरकार इसके पीछे वजह क्या है। इस समय हमारे साथ CAQM के मेंबर टेक्निकल एसडी आत्रेय साहब हैं। सर, एक चीज की ये जो मौसम का इम्पैक्ट है, पिछले 24 दिनों से वेरी पुअर से बेहतर नहीं हो पाया है, तो इसमें मौसम को किस तरीके से आप मानते हैं, उसका क्या इम्पैक्ट है और उसको लेकर के चिंता क्यों बढ़ती जा रही है कि मौसम साथ नहीं दे रहा है?
देखिए, आपने सही कहा है, जो एयर क्वालिटी और मौसम का गहरा संबंध है और जो मौसम ही डिसाइड करता है कि एयर पॉल्यूशन का कितना डिस्पर्सल होगा, इसकी एयर क्वालिटी कितनी होगी। एमिशंस तो जैसे डिफरेंट सेक्टर से आते रहते हैं। अगर हम देखें तो जो मौसम के तीन मुख्य कारक हैं, तापमान, हवा की गति और वर्षा। किस स्थान पे कितना एयर क्वालिटी होगा या इसकी कितनी वैल्यू होगी, ये डिसाइड करता है। अब हम दो सिनेरियो में जाते हैं। जैसे अगर मौसम अच्छा है, मौसम अच्छे का मतलब है आपकी हवा की गति अच्छी है, आपका टेम्परेचर या मिक्सिंग हाइट का ये वो सफिशिएंटली लार्ज है, और तीसरी चीज है वर्षा, वो तो स्कैवेंजिंग हो जाता है, खत्म ही हो जाता है। जैसे वायु के बारे में कहते थे अगर 10 किलोमीटर प्रति घंटे से ज्यादा की हवा तो ये डिस्पर्सन के लिए अच्छी रहती है। तो मौसम इनको कंट्रोल करता है। अब दूसरी तरफ जाइए, अगर मौसम अनफेवरेबल है, यानी हवा की गति बहुत कम है या काम कंडीशंस हैं, टेम्परेचर बहुत कम है और पर्टिकुलरली के ग्राउंड के ऊपर टेम्परेचर कम है और ऊपर ज्यादा है, इसको हम कहते हैं कि इन्वर्सन लेयर बन जाती है, एक तरह से लिड बन जाता है और उसको वर्टिकल मिक्सिंग नहीं होने देता, तो जो हमारी कंसंट्रेशन ग्राउंड के ऊपर पॉल्यूटेंट्स की ज्यादा मिलती है और एयर क्वालिटी खराब होती है।
अच्छा, जब हम बात करते हैं, क्योंकि सबसे ज्यादा जो पॉल्यूशन था वो सोमवार को था और उसके बाद धीरे-धीरे अभी बेहतर हुई है स्थिति, तो इसके पीछे भी क्या मौसम के कारक हैं या फिर आपको लगता है क्या कि जो ग्रैप भी लागू हुआ है ये दोनों मिलकर के असर दिखा रहे हैं?
देखिए, आपने सही कहा है, जो ये पिछला सप्ताह था 13 से 20 तारीख तक का, ये, ये एक तरह से अनप्रेसिडेंटेड था। 8 दिन में से एक दिन एयर क्वालिटी वेरी पुअर में रहा, 2 दिन सीवियर प्लस में रहा और 5 दिन सीवियर में रहा। 8 दिन में से ये अनप्रेसिडेंटेड वेदर क्यों था? इसमें 4 चीजें बनी। एक तो अनयूजुअली फोग आ गया, इस तरह का फोग बहुत कम देखने को मिलता है। दूसरा, लो विंड स्पीड हो गया, स्टेबल एटमॉस्फेयर बन गया और सबसिस्टेंस बना, और इसके साथ जो पोल्यूटेंट्स थे वो ट्रैप हो गए और कई दिन तक चला।
ये जो एटमॉस्फेयर आपने जो एटमॉस्फेयर की स्टेबिलिटी या इस तरह एयर क्वालिटी का खराब होना कई दिन तक चला। इसमें अगर हम देखें फोग की बात करें, अनयूजुअल फोग था, जन, जनरली नवंबर महीने में ऐसा फोग नहीं मिलता और पिछले पाँच साल में तो देखा भी नहीं गया है। भारत मौसम विज्ञान विभाग ने एक स्टडी की है, इकतीस साल का डाटा लेके उन्नीस सौ इक्यानवे से 2021 तक आईजीआई एयरपोर्ट पालम पे, उनके अनुसार जैसे फोग है जिसको हम कहते हैं वेरी डेंस फोग, अगर हमें 50 मीटर तक भी नहीं दिखता तो वेरी डेंस फोग कहते हैं, डेंस कहते हैं 50 से 200 मीटर तक का दिखाई देता है। तो नवंबर महीने में जो वेरी डेंस फोग है उसके सिर्फ आधा दिन मिलता है और आपके डेंस फोग का एक दिन मिलता है। वही संख्या जो दिसंबर जनवरी में ज्यादा होती है, दिसंबर में 5.2 से 7 जाता है और जनवरी में 8.2 से 11 तक जाता है। इसका मतलब नवंबर महीना इसके लिए फोग के लिए नहीं, तो ये पहला फोग आया, बहुत ही डेंस फोग आया और इसने क्या किया कि पूरे के पूरे जो ये पोल्यूटेंट्स थे एक तरह से मिक्स बन गया चारों कारण, जैसे मैंने बताया वे, वे, विंड स्पीड भी ज़्यादा नहीं था, टेम्परेचर भी ज़्यादा नहीं था, ग्राउंड पे टेम्परेचर को, कोल्ड था, कम था, तो वो आपका क्या नाम है कि कंसंट्रेशन ज़्यादा रही। तो इस तरह का जो अनयूजुअल फोग बना, अनयूजुअल वेदर बना, इसके कारण ये एपिसोड बन गया। एक चीज और ध्यान हमें रखना पड़ेगा, जो अभी क्लाइमेट चेंज है इसकी भी एंट्री हो गई है। आप देखेंगे लास्ट ईयर दो महीने तक दिसंबर जनवरी में रेनफॉल नहीं हुआ, अभी अक्टूबर से कोई रेनफॉल नहीं हुआ, जबकि पिछले साल नवंबर में चार रेनी डेज थे। तो इन सब का भी जो वेदर एक तरह से डिस्पर्सन का काम करता है, पोल्यूटेंट्स को डिस्पर्स करता है, इसका भी पैटर्न चेंज हो रहा है।
तो आप कह रहे हैं क्या कि क्लाइमेट चेंज जो है वो दिल्ली के प्रदूषण में एक बड़ी भूमिका निभा रहा है, खासतौर पर जब पीक पॉल्यूशन होता है अक्टूबर और नवंबर के महीने।
ये, ये वेदर पैटर्न जो चेंज हो रहा है, तो इस क्लाइमेट चेंज को, वेदर को, एयर पोल्यूशन को, इन सबको इंटीग्रेटेड वे में बहुत ही कंप्रीहेंसिवली स्टडी करना पड़ेगा।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका बात करने के लिए आज तक से। और CAQM जो तमाम स्थितियों को परखता भी है, उसके हिसाब से ग्रैप की योजनाएं भी लागू करता है, वो भी इस बात को लेकर के चिंतित है कि सिर्फ जो पॉल्यूटेंट हैं वो तो कारक हैं ही दिल्ली के प्रदूषण को लेकर के, लेकिन मौसम का जो प्रभाव है वो ज्यादा बढ़ता जा रहा है और साथ ही साथ क्लाइमेट चेंज एक बड़ा फैक्टर उभर करके आ रहा है, जिसकी वजह से दिल्ली में पिछले दिनों जो बड़ा भीषण प्रदूषण देखा गया, जैसा जहरीली हवा हो गई, उसके पीछे एक बड़ा बड़ी वजह ये तमाम फैक्टर मिलकर के थे। कैमरामैन अश्विनी हिलन के साथ KumarKunal, Delhi Aaj Tak.